Hello everybody, welcome to my channel. आज हम लोग बात करेंगे कनाडा में अगर रहना है तो ऐसी कौन सी एक चीज़ है जिस पे सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है, और वो है Credit score. चलिए देखते हैं Credit score क्या होता है, क्या फैक्टर्स उसको इफ़ेक्ट करते हैं और कैसे उसको अच्छा मेंटेन करा जा सकता है, क्योंकि अगर अच्छा Credit score होगा तो एक अच्छी लाइफ हो सकती है कनाडा में। चलिए देखते हैं।
Guys, what is a credit score? सबसे पहले बात करते हैं कि Credit score होता क्या है। Credit score 3 digit number है ranging between 300 and 900, calculated based on your credit history और your history of repayment. ये जो स्कोर है ये बताता है कि आप की क्या एबिलिटी है, आप किस तरीके से अपना क्रेडिट मैनेज कर रहे हैं, as well as the risk जितने भी उसके साथ एसोसिएटेड है, जो भी आपने मनी कहीं से बोरो करा है, आपकी फॉर एग्जांपल कोई लोन की पेमेंट्स जा रही हैं, कार लोन हो गया, घर का लोन हो गया, या आपने कोई फ़ोन परचेज़ करा है उसका कॉन्ट्रैक्ट का आपकी पेमेंट्स या इंश्योरेंस की पेमेंट्स आपकी मंथली बेसिस पे जाती हैं। उसको अगर आप अच्छी तरीके से बिल्ड मेंटेन करते हैं तो that actually builds up your credit. आपका credit score can go up if you use it responsibly, और वो it can go down also if you manage it very poorly. Generally score जो 660 से ऊपर होता है that's a good score, and score which is under 560 is actually a bad score. पहले हम लोग पता करते हैं factors that actually weigh in on your credit score, जो कि बहुत ज़्यादा हमारे Credit score को बढ़ावा देता है या फिर उसको गिरा भी सकता है। फर्स्ट हो गया आपका length of your credit history, कि आपका कितनी क्रेडिट हिस्ट्री चलती आ रही है, आपके क्रेडिट कार्ड बैलेंसेस, आपकी कोई मिस्ड पेमेंट हिस्ट्री है, अगर आप बहुत ज़्यादा अपनी पेमेंट्स मिस कर रहे हो जो आपने टाइमली करनी चाहिए तो वो भी एक फैक्टर है। कुछ आउटस्टैंडिंग डेट्स हो गए, जैसे कि आपने कोई अपना कार लोन ना पे करा हो या आपके कुछ इंश्योरेंस के पैसे जाने थे वो आपने नहीं पे करे, या कॉन्ट्रैक्चुअल फ़ोन नहीं आपने पे करा प्रॉपरली, तो बहुत सारे ऐसे डेप्ट्स हैं जो आपके आउटस्टैंडिंग है। ये कुछ फैक्टर्स हैं जो बहुत ज़्यादा Credit score को इफ़ेक्ट करते हैं। हम लोग बात करते हैं कि कैसे हम अपनी पेमेंट हिस्ट्री को मेंटेन कर सकते हैं और कैसे मॉनिटर कर सकते हैं और कैसे हम लोग Credit score को अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं। सबसे पहले पेमेंट हिस्ट्री है जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है Credit score के लिए। उसको इम्प्रूव करने के लिए हमको हमेशा अपनी पेमेंट्स टाइमली बनानी चाहिए। हमको मेक श्योर करना चाहिए कि एटलीस्ट मिनिमम पेमेंट जो है, अगर हम फुल अमाउंट भी नहीं कर सकते हैं तो हम कुछ मिनिमम पेमेंट एटलीस्ट पे करें। हम अगर हमको लग रहा है कि कोई ट्रबल है in paying the bills, make sure कि आप अपने लेंडर्स को इन्फॉर्म करें, contact them so that they can give you some solutions. आपको कोई भी पेमेंट स्किप नहीं करनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पास एक क्रेडिट कार्ड है जिसकी लिमिट 2000 है मंथली, और आप कोशिश करें कि उस $2000 लिमिट की आप लेस देन 35% ही यूज़ करें। अगर आप उससे ज़्यादा यूज़ करते हैं तो लेंडर्स को कभी कभी वो एक ग्रेटर रिस्क लगता है। अगर आपको एक बेस्ट तरीका यूज़ करना है जानने के लिए कि आप क्रेडिट यूसेज रेट से ऊपर ना जाए, तो आप उसको ऐड अप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपके पास कितने क्रेडिट कार्ड्स हैं, आपके पास कितने लाइंस ऑफ क्रेडिट है और कितने लोन्स हैं। इसका मैं एक डिटेल एग्जांपल देती हूँ। अगर आपके पास एक क्रेडिट कार्ड है जिसकी लिमिट $2000 है और आपके पास एक लाइन ऑफ क्रेडिट है जिसकी लिमिट $10,000 है, तो आपके पास अवेलेबल क्रेडिट हो गया इन टोटल $12,000। अब आपको पता है कि आपके पास कितना क्रेडिट अवेलेबल है, तो आप कोशिश करें कि इस टोटल क्रेडिट का आप 35% से लेस यूज़ करने की कोशिश करें। कुछ मैं आपको टिप्स देती हूँ अपनी इंक्रीज़ करने के लिए लेंथ ऑफ क्रेडिट हिस्ट्री। जितना आपके क्रेडिट अकाउंट्स जो हैं ज़्यादा लंबे चल रहे होंगे, ज़्यादा देर लंबे ड्यूरेशन के लिए ओपन होंगे और यूज़ में होंगे, उतना बेटर आपका स्कोर होगा। अगर आपका स्कोर लोअर है, वो तभी होगा अगर आपका क्रेडिट अकाउंट रिलेटिवली न्यू है। दूसरा मैं आपको ये बताती हूँ कि लिमिट करें अपनी नंबर ऑफ क्रेडिट एप्लीकेशंस को, कि तो इतने सारे क्रेडिट्स अप्लाई करने पे आप अपने Credit score पे इम्पैक्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रहे हैं उसको। जब भी आप कभी कोई क्रेडिट अप्लाई करते हैं तो रिमेंबर वो एक इंक्वायरी की तरह रिकॉर्डेड होता है। इससे ये दिखता है कि आप बहुत ज़्यादा क्रेडिट सीकिंग है और बार बार क्रेडिट अप्लाई कर रहे हैं, you urgently looking for credits. So आपका Credit score अगर आपको अच्छी तरीके से बिल्डअप करना है तो different types of credit product लिए, जैसे कि क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर लीजिए, कार लोन ले, हाउस लोन है तो वो ले, लाइन ऑफ क्रेडिट हो गया, इंश्योरेंस डिडक्ट हो रहा है या आपने कोई फ़ोन परचेज कर लिया, ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रेडिट हो गए। इसको आप टाइमली पे करते रहें। गाइज, एक और बहुत इंटरेस्टिंग फैक्टर मैं आपको बताती हूँ, hard hits versus soft hits. Hard hits जो आते हैं, अगर आपके क्रेडिट रिपोर्ट में कहीं हार्ड हिट लिखा हुआ आ रहा है, so that is actually a credit check जो आपके क्रेडिट रिपोर्ट में हुआ है और वो आपके Credit score में आएगा। जो भी कोई आपका कभी क्रेडिट रिपोर्ट व्यू करेगा तो उनको ये इंक्वायरीज दिखाई देंगी। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट हमको एज अ न्यू कमर जो हमको लगता है, how to build your credit score.
आप कुछ चीज़ें ऑप्ट कर सकते हैं जिससे आप धीरे धीरे अपना Credit score बनाना शुरू कर सकते हैं। जैसे कि आप एक कॉन्ट्रैक्चुअल फ़ोन ले सकते हैं, सेल फ़ोन लीजिए या कोई ऐसा प्लान ले लीजिए, पोस्टपेड कनेक्शन ले लीजिए जो मंथली बेसिस पे आपका डिडक्शन होता रहे। एक बजट बना के चलें। आप अगेन क्रेडिट कार्ड के लिए जब अप्लाई करते हैं तो मेक श्योर कि आप उसको इफ़ेक्टिवली यूज़ करें, क्योंकि वो क्रेडिट हिस्ट्री जो है आपके साथ हमेशा आगे चलेगी। कनाडा में दो मेन एजेंसीज़ हैं क्रेडिट रिपोर्टिंग एजेंसीज जिनसे आप अपना Credit score डिमांड कर सकते हैं। One is TransUnion Canada and the other one is Equifax Canada. एक अच्छी फैसिलिटी जो आपके कनाडा में है वो ये है कि आप एक फ्रॉड अलर्ट प्लेस कर सकते हो Equifax Canada and TransUnion Canada के साथ, because these are the major credit reporting agencies. Fraud alert place करने से ये होता है कि आप अपना फ़ोन नंबर देते हैं जो आप यूज़ करते हैं, ये मैंडेटरी है अपना फ़ोन नंबर देना। जब वो एक अलर्ट आपके पे प्लेस कर देते हैं तो उससे अगर कोई भी आपके डिटेल्स के बेसिस पे क्रेडिट अप्लाई करने की कोशिश करता है तो आपको कॉल आएगी आपके फ़ोन पे जस्ट टू कंफर्म कि आपने वो क्रेडिट अप्लाई करा है या नहीं करा है। Most creditors will actually be calling you, but by law they are not obliged, but still इसमें कोई हार्म नहीं है, आप फ्रॉड अलर्ट प्लेस करा सकते हैं just to be sure, because यहाँ पे बहुत सारी फेक कॉल्स आती हैं, they try to get hold of your SIN number and they try to get hold of your personal details. It's good enough for like 6 years and it's free of cost, so there's no harm, you can always do that. मैं Equifax Canada और TransUnion का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, I am sure बहुत लोगों को पता भी होगा। क्रेडिट हिस्ट्री इसलिए इतनी मैटर करती है क्योंकि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस आपकी क्रेडिट रिपोर्ट देखते हैं, Credit score देखते हैं आपको पैसा देने से पहले। वो डिटरमाइन करते हैं कि आपको कितना इंटरेस्ट चार्ज करा जाए, इसलिए क्रेडिट रिपोर्ट बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। अगर आपकी कोई क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है, पुअर क्रेडिट हिस्ट्री है, बहुत मुश्किल होगा आपको क्रेडिट लेने में, लोन लेने में या कोई मॉर्टगेज लेने में। It will really affect your ability. आपको अगर कोई घर लेना है, रेंट पर ख़रीदना है, अपार्टमेंट या जॉब लेनी है, it will really affect you. Good credit history होगी तो आपका लोअर इंटरेस्ट ऑफ रेट हो सकता है लोन्स पे। क्रेडिट रिपोर्ट ज़रूर अपनी at least once a year निकालते रहे to check any signs of identity theft. अगर ऐसा कुछ होता है तो आपको एकदम उसको इन्फॉर्म करना चाहिए।
तो गाइज़, ये थी मेरी Credit score पर एक वीडियो। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, इसमें कमेंट करें और SUBSCRIBE करें मेरे चैनल को। Thank you.